मोहित, अभी जहां आप खड़े हैं मैं आप ही से शुरू कर लेता हूं ताकि आप सूचना दे सकें दर्शकों को कि वो जो बहुप्रतीक्षित मीटिंग है जिसमें ये आखिर फैसला हो ही जाना है कि तीन दिन बचे हैं, तीसरा दिन आखिरी दिन होगा जिस दिन नॉमिनेशन होगा, तो आखिर रायबरेली और अमेठी का करने क्या जा रही है Congress?
देखिए, यही तो लाख टके का सवाल है कि अमेठी और रायबरेली को लेकर गांधी परिवार या ये कहें कि Congress पार्टी अपने पत्ते खोल क्यों नहीं रही है। देखिए, लगातार ये कयास लगाया जा रहा था कि rahul gandhi को अमेठी से चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है, priyanka gandhi को रायबरेली से जो है चुनावी मैदान में उतार कर एक बड़ा मैसेज देने की कोशिश Congress पार्टी करेगी, लेकिन ये होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि लगातार Congress पार्टी, आपको बता दें कि के ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर भारतीय जनता पार्टी के तमाम बड़े नेता ये आरोप लगाते हुए नजर आए कि देखिए rahul gandhi वायनाड जो है से लड़ रहे हैं, लेकिन वायनाड के मतदान के बाद वायनाड के अलावा अमेठी से भी वो लड़ते हुए नजर आएंगे। देखिए, पत्ते अभी खुले नहीं हैं। धीरेन्द्र जी, एक बड़ा मैसेज आपको दे दूं, एक बड़ी खबर आपको मैं बता दूं कि सीईसी की बैठक तीन दिन पहले हुई थी और तीन दिन की सीईसी की बैठक में उत्तर प्रदेश के लिए Congress जब प्रभारी महासचिव अविनाश पांडे और उनके साथ वहां की नेता मोना मिश्रा वहां पे पहुंची थी, तो महज पांच से आठ मिनटों के भीतर जो है उन्होंने अपनी रिपोर्ट रखी और रिपोर्ट रखने के बाद वो बाहर आ गई। मीटिंग जब हो रही थी उसमें सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, सीईसी के तमाम मेंबरान थे। आप ये समझ सकते हैं कि अमेठी और रायबरेली को लेकर आठ मिनटों में ही, यानी सिर्फ दो नाम थे, priyanka gandhi और rahul gandhi, दो ही नाम वहां पे गए थे और सात से आठ मिनट के भीतर जो है मीटिंग को खत्म कर दिया गया। तो वो कहीं ना कहीं एक बात थी कि इतनी जल्दी इस मीटिंग को खत्म क्यों कर दिया गया, चर्चा क्यों नहीं हुई नामों पे। लेकिन एक और बड़ी अब आपको खबर दे दूं कि सुगबुगाहट एक, एक खबर, एक खबर और है और एक, एक और बात को लेकर हो रही है कि rahul gandhi को जो है वायनाड से ही लड़ने दिया जाए। हो सकता है कि priyanka gandhi को अमेठी से उतार दिया जाए और मल्लिकार्जुन खड़गे को रायबरेली से उम्मीदवार बनाया जा सकता है। ये भी एक खबर जो है Congress के गलियारे में तैरती हुई नजर आ रही है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि Congress पार्टी ने, या हम ये कहें कि गांधी परिवार ने अपनी मुट्ठी अभी बंद रखी है और ये कहा जा रहा है कि मुट्ठी शाम तक खुल जाएगी और उस मुट्ठी से दो नाम निकलेंगे और उन, वो अच्छा आश्चर्यजनक नाम होंगे। वो कौन से नाम होंगे ये देखने वाली बात होगी। शीला कौल के जो है पौत्र की भी बात आ रही है कि उनके पौत्र जो है आशीष कौल भी चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन उनको लड़ाया जाएगा क्या मल्लिकार्जुन खड़गे को चुनावी मैदान में उतारा जाएगा, क्योंकि गुलबर्गा से उनको लड़ना था, उनकी पुरानी वहां से वो सीट है, उनके दामाद को वहां से लड़ा जा रहा है। अब यही सवाल हमने मल्लिकार्जुन खड़गे से भी कुछ दिनों पहले ऑफ the record पूछा था और उसके बाद हमने कैमरे पे भी उनसे पूछा था। उनका ये कहना था कि देखिए गुलबर्गा के लोग चाहते हैं कि वहीं चुनाव लड़ूं क्योंकि मैं एक बार हार चुका हूं, वो अपनी गलती सुधारना चाहते हैं। हाँ, अगर मुझे मौका कहीं और से भी मिलता है तो मैं उस पर सोचूंगा, विचार करूंगा। तो अब गांधी परिवार और मल्लिकार्जुन खड़गे को तय करना है कि जो बंद मुट्ठी है अमेठी और रायबरेली को लेकर, जब वो शाम तक खुलती है तो उसमें किसके नाम निकलते हैं।
आ, मैं, आ, आ, हमारे सहयोगी मोहित को जाना है, चूंकि एक इंटरव्यू का इंतज़ार कर रहा है, उनका एक अच्छा इंटरव्यू वो बताना चाहेंगे मुझे लगता है। मोहित, अगर आप कुछ जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं आ, आ, निकलने से पहले, अगर कुछ जोड़ना चाहें आप।
देखिए, यही है धीरेन्द्र जी, एक और आपको बात बता दूं कि अमेठी और रायबरेली दोनों ही जगहों पे तैयारियां जो हैं मुकम्मल तौर पे कर ली गई हैं। रायबरेली से Priyanka Gandhi के लिए, के लिए भी तैयारी की गई है, rahul gandhi के लिए अमेठी से तैयारी की गई है। तमाम बड़े नेताओं के फोन मेरे पास आए हैं अमेठी और रायबरेली के Congress के। उनका ये कहना था कि दिल्ली से कब अनाउंस होगा, क्योंकि आप पॉलिटिकल रिपोर्टर हैं, आप दिल्ली कवर करते हैं, बताइए, हमने तो पूरी तैयारी वहां जो है अमेठी और रायबरेली से कर ली है। तो यानी इंतजार पूरे देश के साथ साथ अमेठी के बड़े नेताओं को भी है और रायबरेली के बड़े नेताओं को है कि कौन सा नाम आने वाला है। तैयारी Priyanka Gandhi के लिए भी की गई है, rahul gandhi के लिए भी की गई है।
शुक्रिया मोहित। मैं अब चलता हूं वीरेंद्र जी के पास। वीरेंद्र जी, जहां से मोहित ने छोड़ा मैं वहीं से पूछता हूं कि बंद मुट्ठी लाख की खुली तो खाक की, ये कहा जाता है, तो क्या Congress अभी मुट्ठी खोलना नहीं चाहती है? क्योंकि बहुत सारे कारण मैंने सुन लिए कि उनके पास बहुत कुछ है, वो बहुत अच्छी रणनीतिकार हैं, उन्होंने काफ़ी बड़े-बड़े काम कर दिए Congress के लिए, लेकिन वो ज़मीनी कार्यकर्ताओं के लिए काम अभी नहीं कर रही हैं, क्योंकि वो चाहती हैं कि जैसे ही वो खुले तो पार्टी बन के आ जाए चमत्कार के साथ। ऐसा लग रहा है आपको?
देखिए, Congress भारतीय राजनीति में कोई पहल के जरिए कोई चमत्कार कर सके, कोई नया नैरेटिव खड़ा कर सके, ये शक्ति Congress को कोई नया नैरेटिव खड़ा कर सके, ये ताकत Congress बहुत पहले ही खो चुकी है। ये बात Congress के लोगों को इस बात का एहसास है। और मैं अगर तथ्यों के आधार पर बात करूं तो आखिरी बार Congress को लोकसभा में बहुमत उन्नीस सौ चौरासी में नौ दिसंबर में जब लोकसभा चुनाव हुआ था, जब राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे तो तब मिला था। उसके बाद से ये दसवां लोकसभा चुनाव है और ये और अब तक के उपलब्ध आंकड़ों के आधार पर मैं ये कह सकता हूं कि Congress का आंकड़ा इस बार भी सौ के नीचे ही रहने वाला है और कुछ जानकारों का, का मत है ये पचास के नीचे हो जाएगा। तो यानी दसवीं लोकसभा में है ऐसी जहां लगातार आपको बहुमत नहीं मिल रहा है और Congress आज भी अब भारत की राजनीति में अपने इस स्तर से आंखें मिलाने को तैयार नहीं है। They are not willing to come to term with the reality of the, of the ground reality. वो सच्चाई से आंख चुरा रहे हैं और अभी वो ये, अभी भी, भी वो, वो इसी दावे पे कायम है कि हम अकेले चैलेंजर हैं। आपने कहा जादू की छड़ी, तो ये जादू की छड़ी प्रियंका होंगी। भारत की राजनीति में ये युग बहुत पहले बीत चुका है। उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी, समाजवादी पार्टी और बीजेपी ऐसी पार्टियों के बाद जित अब जिस तरीके से पूरी राजनीति का डेमोक्रेटाइजेशन हुआ है और पिछले तीस साल से लगातार पंचायत चुनाव हो रहे हैं, तो ग्रास रूट लेवल पे जो डेमोक्रेसी पहुँची है, तो अब ये कोई जो है माई बाप नहीं है कि कोई आपने पेट्रोनाइज कर दिया, आपने हाथ धर दिया, लोग आपके दीवाने हो गए। अब लोग जो हैं आपसे सवाल पूछते हैं और, और चाहते हैं आपने किया क्या। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अपने को री इन्वेंट किया 2014 में, आपको याद होगा उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय जनता पार्टी को यूपी असेंबली में पहली बार बहुमत मिला था और दूसरी बार बहुमत आने में 26 साल लग गए 2017, और 2012 में बीजेपी की विधानसभा में संख्या घट के सैंतालीस पे आ गई थी, लेकिन अगले ही पाँच साल में वो वो सैंतालीस से बढ़ करके 300 क्रॉस कर गई थी 2017 में। 2022 में थोड़ी घटी, लेकिन फिर भी दो तिहाई बहुमत रहा। तो Congress को ये सोचना हो, तो Congress अपने को री इन्वेंट करने के बजाय, किसी नए नए आइडिया पे चलने के बजाय, जनता के के बीच में आने की बजाय, जो जैसा उसका मैनिफेस्टो अभी जो जारी हुआ है, वो तो सन 50 के 60 के नेहरू और माओवाद की, माओ की जो की जो आर्थिक फिलॉसफी के आधार पर जो उसका मैनिफेस्टो आया है, economic redistribution, wealth tax, inheritance tax, तो इस तरह का जो है उससे लगता है कि Congress ने पिछले 40 सालों में कुछ नहीं सीखा, वो बदलने को तैयार नहीं है और Congress ने उत्तर भारत में उसका किला ढह चुका है। इसका संकेत Congress से लगातार मिल रहा था। जिस तरीके से Congress ने कर्नाटका के असेंबली चुनाव के समय उत्तर और दक्षिण में भारत को डिवाइड करने की, में बंटवारे की एक नई फॉल्ट लाइन क्रिएट करने की कोशिश की थी, और जिस तरीके से कर्नाटका के deputy chief minister D K Shivakumar के छोटे भाई जो सांसद हैं, उनका बहुत ही भड़काऊ बयान आया था कि, कि भारत, दक्षिण भारत को अलग हो जाना चाहिए। और जिस तरीके से कर्नाटका असेंबली चुनाव के के दौरान आपने देखा होगा, अमूल ऐसी कंपनी जो गुजरात की है, जो कि कॉपरेटिव सोसाइटी है, वो वो ऑल इंडिया फर्म है जिसका भारत के हर राज्य में उसके प्रोडक्ट बिकते हैं, एक्सपोर्ट भी होते हैं, उसको भी इशू बना दिया कि साहब गुजराती लोग यहाँ कर्नाटका में कब्जा करना चाहते हैं और कर्नाटका की जो कोऑपरेटिव डेयरी को ख़त्म करना चाहते हैं। तो Congress ने जिस तरीके से नॉर्थ साउथ की एक नई फॉल्ट लाइन क्रिएट करने की कोशिश की है, उससे ये साफ हो गया था कि Congress को इस बात का एहसास हो गया है कि अब उत्तर भारत में उसको अपना, अपने किले को बचाए रखना बहुत मुश्किल होगा। और जो बार बार जो बात कही जा रही कि कोई चमत्कार करेंगे, शीला कौल के पोते को ले आएंगे या उसको ले आएंगे, वो समय अब जा चुका है। अब जो है तीसरे फेज का आ, आ, की तीन तारीख को नामांकन खत्म हो रहा है, दो हफ़्ते बाद चुनाव है और एक ज़िले में एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में न्यूनतम 1100 पोलिंग स्टेशन होते हैं, आपको 5000 से ज़्यादा बूथ होते हैं और एक इलेक्शन को लड़ने के लिए आपको कमिटेड लोगों की टीम चाहिए होती है, पाँच से सात हज़ार लोगों की, वो 20 दिन में खड़ी नहीं हो सकती, कैसे आप करेंगे? तो अब जो है और जो जो और Congress पार्टी ही नहीं है, लोग Congress की ताकत का अगर आकलन करते हैं कि उसकी लोकसभा विधानसभा में सीटें कितनी हैं, वो एकदम सही मैट्रिक्स नहीं है। Congress का इकोसिस्टम भी अब जो है ढह चुका है उत्तर प्रदेश में, ढह रहा है। अखिलेश यादव ने ये बात कही है ऑफ, ऑफ कैमरा कि केवल मुस्लिम वोटों के लिए हमें Congress से अलायंस करना पड़ा, अगर हम Congress के साथ नहीं जाते, राष्ट्रीय स्तर पर मुसलमान Congress को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहता है, इस कारण हम Congress के साथ आए। तो अखिलेश यादव को भी मालूम है कि अगर Congress का किला अगर ढह गया है, Congress का इकोसिस्टम भी ध्वस्त हो रहा है, तो 2027 में हमारा रास्ता आसान हो जाएगा। तो Congress को अब ये तय करना है कि, कि उसको अपने जो आइडियोलॉजिकल फ्रेमवर्क को रिवाइज करना है।
जी। मैं अनुपम जी को मैं चर्चा में ला रहा हूं।
यूपी में 17 सीटें Congress को 17 सीटें मिली, उनको उम्मीदवार नहीं मिले हैं।
जी। मैं
इलाहाबाद सीट से जो उनका उम्मीदवार उज्जवल रमन है, वो भी समाजवादी पार्टी से आए हैं।
जी। जी, मैं उन्हीं को अब इलाहाबाद ही चलता हूं, आपने इलाहाबाद पे ले जाके छोड़ा है। अनुपम जी, इतनी ज़्यादा, मतलब आप ये सोचिए कि 2014 में वो आप ही के शहर का आ, कार्यकर्ताओं का समूह था जो कम से कम पोस्टर लगा के प्रियंका जी को याद कर रहा था, आइए भैया का भार हटाइए, माँ मैया बीमार है, तो मैया तो अभी भी बीमार है, इसी वजह से वो राज्यसभा चली गई, भैया पर अभी भी भार है, लेकिन प्रियंका आ क्यों नहीं रही हैं? क्योंकि जिस सीट पे सत्रह बार Congress जीती हो, अगर हम लोग तब से देखें सड़सठ से परिवार का कब्जा रहा है, इतनी सेफ सीट है, और पिछली बार भी अच्छा मार्जिन था, लगभग पौने दो लाख के मार्जिन से सोनिया गांधी जीती थी और उन्होंने आखिर में भावुक अपील भी की है। तो आपको आपको ऐसा क्या, मतलब आप उसको अगर दर्शकों को समझाना चाहें, क्योंकि लोग ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर जो लड़की लड़ सकती है वो लड़ना क्यों नहीं चाह रही है, वो भी ऐसी सीट से जबकि वो हिमाचल संकट उन्होंने हल किया, अभी देख रहे थे आप सरकार गिर रही थी, उन्होंने ये Congress गठबंधन सपा गठबंधन फिर इकट्ठा कराया। तो आपको नहीं लगता इतने अच्छी लीडर को अगर वो आती हैं तो बहुत कुछ ताकत मिलेगी रायबरेली को?
धीरेन्द्र जी, आपने चूंकि प्रयागराज के पोस्टरों से बात शुरू की तो पहले मैं बता दूं कि ये कार्यकर्ताओं का समूह नहीं है, गिन के दो कार्यकर्ता हैं जो समय समय पर इस तरह के पोस्टर लगाते रहते हैं और कई बार पोस्टर लगाने के लिए पार्टी से सस्पेंड भी हो चुके हैं और फिर से पार्टी में आ जाते हैं।
तो ये उनकी अपने एक अलग अंदाज़ है अपने आप को नोटिस कराने का, चूँकि वो कोई पदा, खास पदाधिकारी भी नहीं। बहरहाल ये प्रयागराज की बात छोड़ भी दें तो रही बात priyanka gandhi के लड़की हूँ लड़ सकती हूँ वाली पे, तो हमें ख्याल रखना चाहिए कि साहब दो साल हो गए हैं उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए जब प्रियंका ने यह नारा दिया था, और इस दौरान प्रियंका ने एकदम ही उत्तर प्रदेश में पलायन कर दिया। ज़माने बाद वो सहारनपुर में इमरान मसूद के लिए चुनाव प्रचार करती नज़र आई। चुनाव हार एक्चुअली उनके नेतृत्व में चुनाव हुआ और Congress अपने निम्नतम बिंदु पर चली गई। दो विधायक, उसमें से एक एक तो रामपुर खास से है, वो Congress की सीट नहीं है, और प्रमोद तिवारी की सीट है, वो खुद भी निकालते रहे, अब उनकी बेटी निकाल रही हैं। तो दो विधायक और दो परसेंट वोट पे ये Congress का निम्नतम स्तर छुआ पार्टी ने priyanka gandhi के नेतृत्व में। तो ये तो रहा प्रियंका का परफॉर्मेंस। जहाँ तक उत्तर प्रदेश का संदर्भ है, मैं हिमाचल की बात नहीं कर रहा हूँ, जहाँ तक उत्तर प्रदेश के हवाले से ये उनका परफॉर्मेंस है। उसके बाद वो मध्य प्रदेश गई, वहाँ भी आपने उनका परफॉर्मेंस देखा, उन्होंने नर्मदा पे ढेर सारी परिक्रमा, पूजा सब कुछ किया, पर मध्य प्रदेश का नतीजा भी आपके सामने था। बहरहाल priyanka gandhi का जहाँ तक सवाल है रायबरेली से लड़ने का, तो देखिए दो तीन ऑप्शन है, तीनों देख लें। एक ऑप्शन तो यह है कि rahul gandhi अमेठी से लड़ जाएं, priyanka gandhi raebareli से लड़ जाएं। अब आप सोचिए अगर राहुल हार गए और प्रियंका जीत गई तो क्या होगा, क्योंकि एक बार सोनिया तय कर चुकी कि पार्टी की विरासत, परिवार की विरासत rahul gandhi को मिलनी है। तो अगर राहुल हार जाते हैं अमेठी में, जहां वो पाँच साल फटकने नहीं गए हैं, दूसरी बात उनके सामने एक स्मृति ईरानी जैसा चैलेंजर है जो लगातार वहां जमी हुई है दस साल से। दूसरी तरफ रायबरेली की एक सेफ सीट है, उसमें प्रियंका की जीतने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में अगर प्रियंका जीत जाती हैं, राहुल हार जाती हैं, तो एक बड़ी विषम स्थिति हो जाएगी। फ़र्ज़ कीजिए राहुल उत्तर प्रदेश नहीं आते, वो सिर्फ प्रियंका को लड़ाया जाता है। राहुल वायनाड से लड़ रहे हैं, प्रियंका रायबरेली से लड़ रही हैं। उसमें भी कहीं ना कहीं priyanka gandhi का जो पदार्पण है वो rahul gandhi को परेशान करता है, क्योंकि rahul gandhi 50 से ज़्यादा चुनाव हारे हुए नेता हैं। तो हारा हुआ नेता अपने ही घर से एक और चैलेंज लेना पसंद नहीं करेगा। गांधी परिवार की भी बंदर की बातें सामने तो नहीं आती हैं, पर उत्तर प्रदेश में टीम राहुल और टीम प्रियंका के जो डिफरेंसेस हैं बहुत खुलकर सामने आ गए। खासतौर से जब अविनाश पांडे उत्तर प्रदेश Congress के प्रभारी बनाए गए हैं, तब से टीम प्रियंका ने एकदम दूरी बना रखी है। अखिलेश यादव ज़माने से चाह रहे हैं कि अखिलेश, राहुल, डिम्पल, प्रियंका सब लोग मिलकर एक जॉइंट रोड शो करें, पर टीम प्रियंका इसके लिए समय नहीं दे रही है। तो यानी अगर प्रियंका अकेले लड़ती हैं तो भी तो राहुल के लिए दिक्कत की बात है ही, दोनों भाई बहन लड़ते हैं तो भी दिक्कत की बात है। एक तीसरी संभावना बनती है कि प्रियंका चुनाव ही ना लड़ें और rahul gandhi रायबरेली से आ जाएं। ये बात इसलिए हो रही है क्योंकि उत्तर प्रदेश, मैं हमेशा कहता हूं कि दिल्ली का रास्ता लखनऊ होकर जाता है, उत्तर प्रदेश में मैसेजिंग बहुत ज़रूरी है। नरेंद्र मोदी को भी प्रधानमंत्री बनने के लिए गुजरात छोड़ के बनारस से चुनाव लड़ना पड़ा। ऐसे में जब ये मैसेज आ रहा है कि गांधी परिवार पूरी तरह से उत्तर प्रदेश से पलायन कर गया है, तो उसके लिए किसी ना किसी मेंबर के लौटने की बात हो रही है। उसमें भी एक ये दिक्कत आती है साहब कि अगर वो रायबरेली आके चुनाव लड़ते हैं तो उनको इस बात का जवाब देना बहुत मुश्किल होगा कि जहां वो ज़िंदगी भर बगल में पड़ोस में अमेठी से लड़ते रहे उसी ज़िले में, तो एकदम से उन्होंने सीट बदल दूसरी सीट कैसे ले ली। उनके लिए वो एक पलायन जैसी स्थिति हो जाएगी और वो पहले भी हो चुकी है, बार बार अब वो उस चीज़ को फेस करना नहीं चाहेंगे। एक आखिरी बात मैं जो हमेशा कहता हूं कि उत्तर प्रदेश में चूंकि सात साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, केंद्र में भी भाजपा की सरकार है, तो इस चुनाव में भाजपा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उत्तर प्रदेश में कम से कम कोई निशाना नहीं मिल रहा है। आप राजस्थान जाते हैं तो आप अशोक गहलोत को कुछ कह देते हैं, आप छत्तीसगढ़ जाते हैं तो आप भूपेश बघेल को कुछ कह देते हैं, आप तेलंगाना जाते हैं तो आप केसीआर, लेकिन उत्तर प्रदेश में उन्हें कोई निशाना नहीं मिल रहा है क्योंकि केंद्र और राज्य दोनों में उनकी लंबे समय से सरकार है। ऐसे में अगर rahul gandhi और priyanka gandhi उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ने आते हैं तो आप मान के चलें कि भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बहुत ज़बरदस्त निशाना मिलेगा और इसके बहाने वो इस प्रदेश ही नहीं देश की राजनीति और चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश करेंगे। आप देखिए धीरेन्द्र जी, जिस दिन से ये बात चली कि राहुल और प्रियंका उत्तर प्रदेश आ सकते हैं, उसी दिन से एक पैरेलल अफवाह चलने लगी और मैं यकीन से कह सकता हूँ ये Congress सर्किल से निकली हुई अफवाह नहीं है। एक पैरेलल बात चलने लगी कि शायद राहुल और प्रियंका राम मंदिर जाएंगे दर्शन करने। इतनी बड़ी यह बात कि मीडिया जाके राम मंदिर के पुजारियों का इंटरव्यू लेने लगा कि राहुल और प्रियंका आ रहे हैं, आप क्या करेंगे। तो अब इस तरह की एक पैरेलल बात चल रही है। अब इनके साथ दिक्कत है, या राम मंदिर जाएं तो दिक्कत, ना जाएं तो दिक्कत। धीरज जी।
अच्छा, मैं एक सवाल और आपसे भी ले लेता हूं कि जिस तरह से हम लोग ये देख रहे हैं, जो पत्रकारों की बात आपने की, तो इस समय तो चुनाव वोट परसेंटेज बहुत नीचे हो गया और तमाम लोग जो उनके पत्रकार हैं, जो बता रहे हैं, जो उनका यही काम है, जिनके बारे में हम सब जानते हैं, वो ये कह रहे हैं कि बीजे ये जो गठबंधन है ये बहुत ताकत के साथ पहले दो फेज में जुड़ा है और इसीलिए अखिलेश तो चुनाव में उतर आए, उन्होंने भी कहा था अब सब आएंगे, आप देखते जाइए। तो इनको इतनी बड़ी जीत की संभावनाओं के बाद भी उतरने की संभावना क्यों नहीं ढूंढ पा रहे हैं लोग?
आ, नहीं, मैं समझ नहीं पाया उनको जीत की संभावना, उतरने की संभावना आप कहाँ देख रहे हैं? ये जो अभी आप वर्कर्स की बात कर रहे थे, Congress पार्टी का धीरेन्द्र भाई यहाँ पे एक, एक शायर हुए अकबर इलाहाबादी, तो उन्होंने एक मतलब आज से सौ साल पहले एक शेर लिखा था और इसकी यहाँ बड़ी चर्चा रहती है Congress के हवाले से। उन्होंने लिखा भी Congress के लिए था कि लीडरों की धूम है और फॉलोअर कोई नहीं।
सब के सब जनरल हैं, आखिर यहाँ सिपाही कौन? तो यहाँ पर सब के सब नेता हैं और हकीकत ये है कि इन नेताओं के पास दस आदमी की फॉलोइंग नहीं है धीरेन्द्र जी।
जी। अच्छा, मैं ये आपके पास आता हूँ। वीरेंद्र जी, जो सवाल है एक तो बड़ा इंटरेस्टिंग है आपसे चर्चा में आप ही का जो बताया, और चार जून को रिजल्ट आने हैं और चार जून को किस्मत का फैसला भी होना है Congress की, क्योंकि अगर केरल में कुछ भी उलटता है, केरल में डीएमके के सहयोग से तमिलनाडु में, तो Congress और कहां से देख रही है जहां आपको लगता है कि वो भरपाई करेगी? और चार जून को ही रिजल्ट क्यों आ रहे हैं? आपके पास कारण तो है बताने का।
नहीं नहीं, चार जून को रिजल्ट क्यों आ रहे हैं, ये ये डेट तो इलेक्शन कमीशन ने तय की है। ये महज एक संयोग है कि चार जून को Congress के संस्थापक एलन ऑक्टेवियो ह्यूम का जन्म दिवस है। अठारह सौ पचासी में जो इटावा का डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था ए ओ ह्यूम, उसने Congress की स्थापना की थी अठारह सौ पचासी में। और जब राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर थे उन्नीस सौ पचासी में, तब Congress के महासचिव थे के एम पनिक्कर के अध्यक्षता में कमेटी बनी थी और उसने Congress के इतिहास के ऊपर एक पुस्तक प्रकाशित की थी, वो आज भी बाजार में उपलब्ध है। उसमें, उस पुस्तक में कहीं कहीं जिक्र नहीं है सरदार पटेल का या सुभाष चंद्र बोस का। और Congress के 100 साल पूरे होने पर राजीव गांधी के समय शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई थी, जो आज भी चलती है लखनऊ कानपुर और लखनऊ से चंडीगढ़ और अन्य शहरों के बीच में। तो ये ये एक महज इत्तेफाक है, एक संयोग है कि Congress के संस्थापक के Congress के लोग अक्सर ये बीजेपी पे व्यंग करते हैं कि आपके आपका जो मदर ऑर्गेनाइजेशन है वो तो आरएसएस है, तो बीजेपी के लोग पूछते हैं आपका मदर ऑर्गेनाइजेशन कौन है, तो वो बता नहीं पाते हैं Congress के लोग। वो वास्तव में एलन ऑक्टोवियो ह्यूम है, जो एक स्कॉटिश ऑफिसर था ब्रिटिश ब्रिटिश कॉलोनियल पावर्स का, और उसने Congress की स्थापना की थी। और Congress की स्थापना कुछ इसलिए की गई थी कि अठारह सौ सत्तावन जैसी जो जो क्रांति हुई थी या गदर हुआ था, उसको भारत के इतिहासकार अलग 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 तरीके से परिभाषित करते हैं। तो उस तरह की कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन ना आने पाए, और यदि कोई कॉन्फ्लिक्ट या कोई टकराव की स्थिति हो तो एक समाज के अभिजात वर्ग का एक ऐसा संगठन बना लिया जाए, एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना लिया जाए जहां पे उन सारे कॉन्फ्लिक्ट को, को, को रिजॉल्व कर लिया जाए। इस नीयत से Congress की स्थापना हुई थी, जो 1912 या 13 में महात्मा गांधी के साउथ अफ्रीका से लौटने के बाद वो Congress का भारतीकरण शुरू हो गया। और ये हमें याद रखना होगा, Congress के छह राष्ट्रीय अध्यक्ष ब्रिटिश सिविल सर्विस के के ऑफिसर्स हुए थे जो अंग्रेज थे। तो 4 जून इसलिए एक ये एक बड़ा अजीब ये एक अजीब संयोग है कि वो Congress के संस्थापक का की का जन्म दिवस भी है।
अच्छा, मैं इस बात को तो खैर एक ऐसी नजरिए से पूछा था, लेकिन
बस इसका ये सहयोग है। और और इलेक्शन कमीशन ने इस, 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 जी।
मैं एक सवाल आपसे ये कर रहा हूं कि अभी भी देखिए अपील है, अखिलेश यादव को कुछ भी कहिए, उनके पास एक अपना सेक्शन है जिसके साथ मुस्लिम वोट जुड़ता है। दूसरी तरफ अगर हम मायावती देखें तो उनके पास एक अपनी ताकतवर काडर वोट है जो उनके साथ है, उसके साथ भी जुड़ता है। Congress ने ऐसा क्या खो दिया, क्यों मतलब आप उस गढ़ से भी उतरने में डर रहे हैं जो अभी लगातार आप जीत रहे हैं? अगर हम 77 को छोड़ते हैं, फिर एक बार और दो बार आप छोड़ दीजिए जब आपको बीजेपी के अशोक सिंह ने वो सीट जीती थी, आप वहां भी खो रहे हैं। ऐसा क्या कर दिया कि लोग इतना नाराज हो गए हैं और वहां जहां जाते ही हाथ हिलाने पे वोट मिलते थे, ऐसे वोट गिरते थे, वो अब दिख नहीं रहे।
देखिए, Congress की सबसे बड़ी समस्या ये है कि Congress का जो जन आधार है यूपी में, बिहार में, उसको खाए, उसको छीना है समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी या, या, या लालू यादव की जो जाति आधारित आइडेंटिटी पॉलिटिक्स ने। Congress के आधार को बीजेपी ने खत्म नहीं किया है। Congress के दलित को, पिछड़े को, मुसलमान को छीना है समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने। लेकिन Congress इन पार्टियों से खुल करके आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को की लड़ने की क्षमता उसने अभी तक दिखाई नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से हिंदुत्व के नाम पर काउंटर आइडेंटिटी पॉलिटिक्स की और 2014 से जिस तरीके से नरेंद्र मोदी की बीजेपी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास का नारा दिया, तो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स करते करते नरेंद्र मोदी की अब बीजेपी ने जो समावेशी और इंक्लूसिव पॉलिटिक्स का जो मार्ग चुना है और जिसके परिणाम अब सामने आ रहे हैं, सभी वर्गों का कहीं छोटा, कहीं कम, कहीं ज़्यादा बीजेपी को समर्थन मिल रहा है। और बीजेपी की समावेशी राजनीति ने समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी की जो जाति आधारित डिविसिव आइडेंटिटी पॉलिटिक्स को बहुत कमज़ोर किया है। बहुजन समाज पार्टी का, का एक विधायक है और, और समाजवादी पार्टी का सत्रह में सैंतालीस विधायक थे, इस बार बढ़ के वो एक सौ ग्यारह हो गए। लेकिन फिर भी अभी भी जातिवादी आधार, जातिवादी राजनीति के आधार पर जो जाति का जहर की खेती जो यूपी में पिछले 40 साल में हुई है, उसके अवशेष अभी भी काफ़ी हैं। और अभी भी बहुजन समाज पार्टी का केवल जात के नाम पर अपना 12 से 20 परसेंट वोट रहता है। पिछले लोकसभा चुनाव में अब में वो 20 परसेंट से दूरी चल रही है। समाजवादी पार्टी का वोट भी काफ़ी बढ़ा था 2022 के विधानसभा चुनाव में, गठबंधन के साथ वो 37 परसेंट पहुंच गई थी। तो अभी भी वो जातिगत, जाति आधारित आइडेंटिटी पॉलिटिक्स के ट्रेसेस मौजूद हैं। और, और जिस तरीके से नरेंद्र मोदी ने नारा दिया है कि देश में केवल चार तरह की के लोग हैं, युवा है, महिला है, किसान है, गरीब है, तो, तो ये, ये, ये नारा जो, जो एक नई परिभाषा दी है गरीबों की प्राइम मिनिस्टर ने, ये कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी के आइडियोलॉजिकल आधार को गहरा आघात पहुंचाती है। तो Congress को, को इस पूरे जो ये जो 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 जटिल सामाजिक स्थिति है प्रदेश की, इसमें अपनी जगह बनाने के लिए एक नया पॉलिटिकल मॉडल उनको खोजना होगा और वो उस पॉलिटिकल मॉडल को खोजने के बजाय वो राजनीति ले आए हैं caste census, redistribution, inheritance tax और वेल्थ टैक्स। जाति की राजनीति में आप करके आप समाजवादी पार्टी और लालू यादव की पार्टी से Congress नहीं लड़ सकती। कास्ट सेंसस कभी भी Congress का मूल मुद्दा नहीं हो सकता। Congress को ये ये याद रखना चाहिए 1990 में राजीव गांधी लोकसभा में लीडर ऑफ अपोजिशन थे और अगस्त 1990 में मंडल कमीशन को लागू करने की घोषणा विश्वनाथ प्रताप सिंह ने की थी। तब राजीव गांधी ने लोकसभा में मंडल आयोग की सिफारिशों के खिलाफ ढाई घंटे भाषण दिया था, जो जो लोकसभा की साइट पे मौजूद है, कोई भी पढ़ सकता है। तो इसलिए Congress जो है ये ये तात्कालिक तौर से और केवल जो है पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी के आधार पर कभी जात का चोला ओढ़ लेती है, कभी कास्ट सेंसस का चोला ओढ़ लेती है, कभी वो जो है वो दत्तात्रेय गोत्र के वो ब्राह्मण बन जाते हैं। तो जनता अब इस तरह के झांसे में आने वाली नहीं है। अब जनता के सामने एक सस्टेन, एक स्टेबल नैरेटिव और प्रोग्राम वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी मौजूद है और, और, और Congress को ये ये तय करना पड़ेगा कि वो किसके साथ है। Congress का मैनिफेस्टो ने साफ बता दिया कि Congress की राजनीति समावेशी राजनीति नहीं है, इंक्लूसिव पॉलिटिक्स Congress की नहीं है।
जी।
आप ये कह रहे हैं कि आप क्या खाएंगे इसकी आपको खुली छूट होगी, लेकिन आप ये खुल के नहीं कह पा रहे हैं कि आपको गोमांस खाने की भी छूट होगी। तो इस तरीके की ये जो एम्बिग्यूटी वाली पॉलिटिक्स है, या जो कहते हैं ऊंट की चोरी निहुरे निहुरे नहीं होती है, Congress को इससे बाहर आना पड़ेगा। कभी आप कहते हैं कि हमने जो अयोध्या का ताला खुलवाया बाबरी मस्जिद का उन्नीस सौ छियासी में, फिर आप कहते हैं कि साहब, और उसके बाद आप जो है सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट देते हैं कि राम सेतु का राम का कोई अस्तित्व ही नहीं था। फिर जब फिर जब मंदिर बन जाता है तो आप कहते हैं इसमें बीजेपी का क्या श्रेय है, ये तो सुप्रीम कोर्ट के के फैसले के आधार पे बन रहा है। लेकिन ये फिर ये भूल जाते हैं कि उनके राज्यसभा के सांसद कपिल सिब्बल ने कहा था कि साहब 2019 के लोकसभा चुनाव के पहले सुप्रीम कोर्ट इसका फैसला रोक दे, वरना इसको बीजेपी का फायदा मिलेगा। तो खैर कोर्ट ने उनकी बात मान ली और नवंबर 9 2019 को इसका फैसला आया। तो ये सारी बातें Congress में जो इतने कॉन्ट्रडिक्शंस हैं, इसमें कौन सा चेहरा असली है, कौन सा चेहरे से हम जुड़ें, कौन सा चेहरा ऐसा है जिससे हम अपने को आइडेंटिफाई कर सकें। मैं अपने को बीजेपी से आइडेंटिफाई कर सकता हूं, समाजवादी पार्टी से कर सकता हूं, बहुजन समाज पार्टी से कर सकता हूं, Congress में ऐसा क्या है जिससे मैं अपने को आइडेंटिफाई कर पाऊं? इसका जवाब Congress के पास नहीं है।
जी आ, आ, मैं अगर अनुपम जी आपसे पूछूँ कि जो आ, ये बात कही है जयराम रमेश ने कि हम वो एक दूसरे प्रवक्ता पवन खेड़ा ने भी कहा है कि जो काम हम, हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास संसाधन नहीं है, लेकिन हमारे लिए सबसे बड़ा प्रचार जो है हमारे मैनिफेस्टो का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, उससे आम जनता तक हमारी बातें जा रही हैं।
जी।
यानी जिस मैनिफेस्टो के दम पर वो दक्षिण में जीत का दावा कर रहे हैं, उस मैनिफेस्टो या उस प्रचार के आधार पर अमेठी और रायबरेली में उतरने में दिक्कत क्या है? मतलब ऐसा आपको उस मैनिफेस्टो में क्या लग रहा है कि उनको ये लग रहा है कि ये बहुत ही शानदार विनिंग कॉम्बिनेशन है और राहुल और प्रियंका की जोड़ी इस वक्त छक्कों के साथ है जो दो धड़ाधड़ हर गेंद पर छक्का लगा रही है। तो आपको क्या लग रहा है कि वो यूपी में काम क्यों नहीं कर रहा है, ये लग रहा है उनको, या कोई और कारण हो सकता है, मतलब कोई बहुत ही छुपा हुआ कारण है जिसको हम लोग देख नहीं पा रहे हैं?
धीरेन्द्र जी देखिए, कभी-कभी विधानसभा चुनावों में वादे, कुछ खास स्पेसिफिक वादे, ये बांटेंगे, लैपटॉप देंगे, बस में फ्री सर्विस देंगे, इस तरह की चीज़ें कभी-कभी चल जाती हैं। लेकिन बाई एंड लार्ज चुनाव जो होता है वो भावनात्मक मुद्दों पर होता है, ना मैनिफेस्टो पे होता है, ना विकास के दावों पे होता है, ना विकास के वादों पे होता है। एक अभी हाल में एक नई चीज़ आई है कि फ्रीबीज पे चुनाव होने लगा, खास तौर से जब से अरविंद केजरीवाल राजनीति में आए हैं। तो अब ये वादे नहीं हैं, ये सीधे सीधे जिसे कहना है रेवड़ियों पे चुनाव होने लगा। ये भी फ्री दे देंगे, वो भी फ्री दे देंगे। अभी मैं rahul gandhi का देख रहा था, मैनिफेस्टो से हट के आप उनके भाषण देखें, औरतों को एक लाख देंगे, विद्यार्थियों को जो निकलेंगे उनको अप्रेंटिसशिप के साथ एक लाख देंगे, किसानों के सारे कर्जे माफ़ कर देंगे, बिजली के कर्जे माफ़ कर देंगे, पाँच हज़ार करोड़ का लोन फंड बना देंगे, जो किसान अपने खेत में खेती करेगा उसको मनरेगा में डाल देंगे, ये उनको जो एमएसपी मांग रहे हैं किसान, जो कि अपने आप में इतना बड़ा बजट है, राष्ट्रीय बजट जैसा एमएसपी भी दे देंगे, जितने बड़े बिजनेस हाउसेज हैं उन पे हमला भी कर देंगे, सबका एक्सरे भी कर डालेंगे, और उस सब के बाद वो क्या कहते हैं, हम टैक्स भी कम कर देंगे। यानी वो खर्चे इतने कर देंगे कि शायद अमेरिका और रूस मिलकर ना कर सकता हो, और वो जो टैक्स है उसको और कम कर देंगे। पैसा आएगा कहाँ से? ये बात rahul gandhi अपने मैनिफेस्टो में, अपनी भाषणों में कहीं नहीं बता पाए हैं। वो सिर्फ बता रहे हैं हम कैसे पैसा बहा देंगे। हमें भूलना नहीं चाहिए कि कुछ ही दिन पहले, मतलब पिछली ही सरकार में Congress के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने ऐसी बातों पर कहा था कि पैसे पेड़ पर नहीं उगते धीरे जी।
जी। वो ये बात सही है, लेकिन मैं ये आ, समझना चाह रहा हूं कि जिस तरह से उन्होंने कहा है कि हम तो संप, संपत्ति जो लेंगे रीडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, उन्होंने तो कहा है वो रीडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे।
के वादे किए थे,
आप उनके इस बात से अनुपम जी सहमत नहीं लग रहे मुझे लग रहा। उन्होंने तो बताया है कि वो संपत्ति का सर्वे करेंगे और उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे।
ये
देखिए, संपत्ति संपत्ति लेना, संपत्ति
इस, ये संभव नहीं है।
भाई संपत्ति लेना, संपत्ति का राष्ट्रीयकरण करना, संपत्ति का रीडिस्ट्रीब्यूशन करना कोई पहली बार नहीं हो रहा है ना। वो जमींदारी अभी एबोल्यूशन से लेके टाटा एयरलाइंस छीन के उसको एयर इंडिया बनाने से लेके बैंकों को नेशनलाइज कर देने से लेके, अब ये सारी चीज़ें आपको याद है।
लैंड रिफॉर्म।
मैं, मैं दिनेश जी, मैंने इसको ट्वीट भी किया था कि एक ज़माना आया था 1971 में इंदिरा गांधी ने जो मैक्सिमम इनकम टैक्स लगाया था वो करीब करीब अट्ठानवे, पौने अट्ठानवे परसेंट था। अब आप सोचिए उसके बाद भी जो ये और ये पूरी घटना देखिए आपको बताते हैं मणिशंकर अय्यर के बड़े भाई स्वामीनाथन अय्यर जो कि एक माने हुए अर्थशास्त्री हैं, वो कहते हैं उस समय जो वित्त सचिव थे वो टॉन्ट भी कर रहे थे कि अभी भी दो सवा दो रुपया हमने आपके हाथ में छोड़ा है। तो लेकिन हुआ क्या, इस घटना के मुश्किल से 18-20 साल के अंदर देश दिवालिया हो गया। और आपने देखा 91 में 71 टू 91 क्या हुआ, और 91 में आपने देखा कि हमारे प्रधानमंत्री चंद्रशेखर देश का सोना गिरवी रखते हैं। तो ये जो आपकी जो बातें हैं कि हम इसको भी नेशनलाइज कर देंगे, उसको बांट देंगे, उसको छीन लेंगे, ये ये सब पहले भी हो चुका है, कई बार हो चुका है। आपने लोगों की संपत्तियां छीनी हैं, आप लोग, आपने लोगों का इनकम छीनी है। कोई आदमी अगर सौ रुपया कमाए, अगर आप उससे अट्ठानवे रुपये टैक्स ले लेते हैं तो आप, आप वेल्थ टैक्स पहले भी लगा चुके हैं, आप इनहेरिटेंस टैक्स पहले भी लगा चुके हैं। जयराम रमेश कहते हैं कि आप भूल जाते हैं कि इनहेरिटेंस टैक्स हमने राजीव गांधी ने हटाया। जयराम रमेश ये बताना भूल जाते हैं कि उन्नीस सौ चौरासी में जो टैक्स राजीव गांधी ने हटाया, उन्नीस सौ तिरपन में उसको जवाहरलाल नेहरू ने लगाया था। मतलब आप देखिए तिरपन से चौरासी, तीस साल तो चले ही गया ना, और जब, जब तक हटाया चौरासी पिचासी में चार साल में देश दिवालिया हो गया। तो आपकी जो ये सो कॉल्ड समाजवादी नीतियां थी, इस, एक से लो इधर बांटो, एक से लो इधर। इनफैक्ट देखिए आप वेल्थ नहीं बांट रहे थे, आप पॉवर्टी बांट रहे थे, और हम पॉवर्टी के दलदल में धंसते चले गए और अंततः दिवालिया हो गए। धीरेन्द्र जी।
आ, मैं एक बार आ, उनकी बाइट सुन लेता हूं, अमित शाह जी क्या कह रहे हैं, उन्होंने आज कहा है इस पर, फिर एक एक सवाल ज़रूर और लूंगा मैं। जी।
आपने चूंकि कहा कि जब से rahul gandhi ने Congress की कमान संभाली है तो राजनीति का स्तर नीचे गिरता गया है। उनकी जो सीट थी rahul gandhi की अमेठी, जहां से वो चुनाव लड़ते थे, और उनकी मां जहां से रायबरेली से चुनाव लड़ती थी, दोनों जगह से अभी तक उन्होंने कैंडिडेट भी नहीं दिए और अब ये कहा जा रहा है, सूचना आ रही है कि दोनों लोग अब चुनाव भी नहीं लड़ेंगे दोनों सीट में, ना राहुल लड़ेंगे ना प्रियंका। इसे आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए, मुझे मालूम नहीं है मीडिया आज सुबह से दिखा रहा है वो सच है या नहीं है, लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे वो भी मुझे मालूम नहीं है, मगर मेरा मानना है कि इतना कंफ्यूजन रखना ही उनके, उनको आत्मविश्वास नहीं है वो दिखाता है। उत्तर प्रदेश में जिस प्रकार की आज स्थिति बनी है, वो अपनी परंपरागत सीटें छोड़कर भागे हैं। मैं नहीं मानता वो लड़ने की हिम्मत कर पाएंगे।
जी, ए, एक और मैं चाहता हूं कि जो Priyanka Gandhi ने कहा है वो भी ज़रा सुन लेते हैं, क्योंकि उनकी भी एक बाइट है हमारे पास जिसको हम सुनना चाह रहे
आज कर्नाटका में एक बहुत बड़ी बात निकली है कि उनके साथ जो मंच पे खड़े थे, जिनके लिए मोदी जी ने वोट मांगा, उन्होंने हजारों महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया, हजारों महिलाओं के साथ। मैं पूछना चाहती हूं मोदी जी क्या कहते हैं इसके बारे में, क्या कहते हैं हमारे प्रधानमंत्री इसके बारे में, हमारे गृह मंत्री क्या कहते हैं इसके बारे में। जहां मैं जाती हूं इनको पता चल जाता है, जहां विपक्ष के नेता जाते हैं इनको पता चल जाता है, लेकिन इस तरह का अपराधी, इस तरह का राक्षस इस देश को छोड़ के चले जाता है और इनको पता नहीं चलता।
हैं। देखिए वीरेंद्र जी, जो अटैक किया है वो आपको मालूम है, प्रज्वल पे किया है, रेवन्ना के बेटे पे, लेकिन आपको लग रहा है कि ये जो लड़ाई है जिस तरह से लड़ी जा रही है उसका उत्तर प्रदेश से कोई लेना देना ही खत्म हो गया, क्योंकि सीधे तौर पर अमित शाह ने कहा कि वो अपने घर छोड़, गढ़ छोड़ के भागे हैं। आप, आप क्यों नहीं लग रहा कि ये जो इतनी ज़्यादा प्रचार कर रही हैं, चुनाव प्रचार कर रही हैं, अगर ये लड़ेंगी तो आपको नहीं लगता कि इनके कार्यकर्ताओं में उत्साह आएगा, उनको लड़ना चाहिए?
वो यूपी से लड़े चाहे ना लड़े, उनका मैनिफेस्टो और जो, और जो रा, जो rahul gandhi की कैंपेन चल रही थी उसका एक जो, जो दुष्परिणाम सामने आ गया कि Congress के ना चाहते हुए भी ये लोकसभा चुनाव मोदी बनाम राहुल हो गया, जो Congress कभी नहीं चाहती थी कि ऐसा हो जाए, और उसको मालूम था कि राहुल कहीं नहीं ठहरते Congress के सामने, तो ये तो अब हो गया। और, और अब ये चुनाव अब आप देखिएगा तीसरे चौथे से लेकर सातवें चरण तक अब आपको यही दिखेगा। अब Congress, अब बीजेपी का सीधा हमला इसी परिवार पे होगा, Congress पे होगा और, और rahul gandhi और priyanka gandhi पे होगा। तो अब इनके पास अपने को डिफेंड करने के अलावा कुछ नहीं बचा है। और अगर, और अगर, और अगर इनको लग रहा है कि ये, ये एच डी देवगौड़ा के ग्रैंडसन को लेके मुद्दा बना सकते हैं, तो वो तो खैर उसके यहाँ तो उसके क्षेत्र में तो मतदान हो चुका है और वो शायद देश के बाहर जा चुका है। जो नया मामला आ गया है, आ गया है अमित शाह के का जो डीप फेक वीडियो जो सर्कुलेट किया गया है और उसमें जिस तरीके से तेलंगाना के सीएम को दिल्ली पुलिस का सम्मन गया है, वो Congress के लिए ज़्यादा बड़ा विषय है। और वो एक दो दिन बोलेंगी, मामला ये बहुत लंबे समय तक चल नहीं पाएगा।
और वैसे भी आज जो है जेडीएस ने फैसला कर लिया है उसको पार्टी से सस्पेंड करने का, और, और, और ये भी कहा है Congress ने कि भाई उसको बाहर जाने किसने दिया। तो अब ये जो डीप फेक का मामला है और सोनिया और राहुल और प्रियंका का अमेठी रायबरेली से लड़ने का साहस ना दिखा पाना, ये ज़्यादा बड़े मुद्दे हैं और, और ये Congress के लिए के लिए इस पे लड़ना ज़्यादा विकट काम होने वाला है आने वाले दिनों में। अभी तो अभी तो एक महीने से अधिक का, अब करीब एक महीने का समय बचा है, इकतीस मई, इकतीस क्या तीस मई तक कैंपेन बची है अभी। जी।
जी आ, एक आखिरी सवाल अनुपम जी से लूंगा।
और वैसे मैं एक बात जोड़ दूं यहाँ पे, जो, जो बात पहले हो चुकी है।
अनुपम जी,
जी जी।
जी अनुपम जी, मैं बस एक आखिरी सवाल आपसे ये समझना चाहता हूं कि अगर वो दोनों नहीं लड़ते हैं, दोनों अगर Congress के जो आने वाली पीढ़ी के मतलब या जो जिसकी तरफ Congress जिनको ऊर्जा का स्रोत मानती है, अपनी अपनी ताकत का केंद्र मानती है, अगर वो दोनों यूपी से नहीं लड़ते हैं तो उत्तर प्रदेश के संदर्भ में इसको कैसे देखा जाएगा?
उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आप इसे क्या देखेंगे, आप बताइए, जिनका अपना वोट प्रतिशत दो परसेंट तक आ गया है, अगर नहीं लड़ते हैं तो वहाँ पे अपनी एक बात होती है कि साहब what do we have to lose, हमारे पास हारने को है ही क्या। एक, एक रायबरेली की सीट है जिस पे कोई ना कोई खड़ाऊँ लेकर आएगा। आपने देखा कि एक ज़माने तक सतीश शर्मा गांधी परिवार की खड़ाऊँ लेकर रायबरेली और अमेठी दोनों से लड़ते रहे। तो एक ना एक खड़ाऊ पॉलिटिशियन आपको यहाँ ज़रूर आएगा, क्योंकि ये एक ऐसी सीट है जो सोनिया गांधी बचाना चाहेंगी और ये एक ऐसी सीट है जो Congress कभी नहीं हारी। अमेठी में तो आपने देखा संजय गांधी हार गए, आपने देखा सतीश शर्मा हार गए, rahul gandhi हार गए, पर रायबरेली वो कभी नहीं लूज़ किए। रायबरेली हमेशा उनके पास रही है और रायबरेली वो सीट है जिसमें पहले दो बार खुद फिरोज़ गांधी वहाँ पे सांसद रहे हैं, तो वो रायबरेली छोड़ना नहीं चाहेंगे। लेकिन अब देखना होगा कि इनको आज की तारीख में गांधी परिवार के ऐसे विश्वस्त लोग बहुत बचे नहीं हैं धीरेन्द्र जी, जिनको आप खड़ाऊ देकर भेज सके सतीश शर्मा की तरह। <coughs> ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा कि अगर आप किसी को भेजते भी हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे चुनाव प्रचार के लिए कौन आता है। आपने देखा है कि देखिए, एक बात फिर समझिए, चूँकि उस परिवार से इतनी कम बातें बाहर आती हैं कि कुछ पता नहीं चलता, लेकिन अगर किसी परिवार का दामाद चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि हमें लड़ना है, हमें टिकट दो, और यहाँ तक कह रहा है कि साहब आप हमें टिकट नहीं देंगे तो हमारे पास विपक्षी पार्टियों से ऑफर है कि कहाँ अपना समय नष्ट कर रहे हो, हमारे पास आओ, हम सांसद बना देंगे। यदि किसी परिवार का दामाद चिल्ला चिल्ला कर कह रहा हो और परिवार उसको सिरे से इग्नोर कर रहा हो, तो आप मान के चलें कि परिवार के अंदर उतनी जिसे कहना स्मूथनेस नहीं है जितना बाहर खबरें ना आने की वजह से लोग समझते हैं।